हेलो छात्रों, Dikshansh EduTech में स्वागत है आपका। आज संतोष सर के साथ पढ़ेंगे वर्ग तीन विषय हिंदी में पाठ जानवर कब पैदा हुए। जानवर कब पैदा हुए। छात्रों, जानवर किसे कहते हैं? वह जो जंगलों में रहा करते हैं, वह जो कपड़े नहीं पहनते, वह जो कुछ भी कच्चा पक्का भोजन कर लेते हैं, वो घर में पका के नहीं खाते, कहीं भी बैठ जाते हैं। कुछ जानवर तो ऐसे होते हैं, उनकी खूबियां देखने से ही कैसा प्रतीत होता है। अब कभी आपने देखा होगा भैंस को बहुत ही साफ सुथरे जगह पर बैठती है, जहां कीचड़ रहेगा, जिस जहां पर पानी कम कीचड़ रहेगा वहां जाएगी और जाकर लौटाएगी। सुअरिया को देखते होंगे वैसे ही जगह पर लौटाती रहती है। जबकि बहुत से ऐसे जानवर हैं जैसे बकरी, हमेशा हम नाम नाम करते रहेगी, कुछ भी चबाते रहेगी, मैं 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 करते रहेगी। जितना भी उसको खिला दो, जैसे ही उसके पास, उसके मुंह के पास चार दूब लेके जाएंगे, मुंह खोल देगी, हम खा लेगी। देखते होंगे ऐसे बहुत सारे जानवर हमारे आसपास हैं। सबसे बेहतरीन जानवर जो मनुष्य का सबसे पहले से मनुष्य का ये रहा है, संरक्षक रहा है, स्वामी भक्त रहा है, कुत्ता। जी हाँ, मैं कुत्ते की ही बात कर रहा हूं कि वो अब कहीं भी टांग उठा देता है। खास करके कोई गाड़ी हो, चाहे वो जितने की गाड़ी हो, जितनी अच्छी गाड़ी हो, उसके चक्का पर तो उसको, उसके चक्का को तो शुद्ध कर देता है। आइए उन जानवरों के बारे में, उनकी गुणवत्ता के बारे में ही चर्चा करना है इस पाठ में। अधिगम संप्राप्ति, इस पाठ के अंतर्गत हमें क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या मिलेगा हमें। तो प्राणी जगत की विविधताओं को समझना। प्राणी जगत, छात्रों, प्राणी जगत, जगत मतलब संसार होता है और प्राणी मतलब जीव। जीवों का जो यह संसार है, इसके विविधताओं, विविधताओं का अर्थ हुआ अलग-अलग प्रकार के जो जीव हैं कोयल काली होते हुए भी सुरीली आवाज में गाना गाती है, जबकि कर्कश आवाज वाले भी बहुत सारे पक्षी पशु हैं। तो इनकी, इनके अंदर विविधताएं हैं। एकदम गोरा होता है कबूतर, एकदम साफ सुथरा रहता है तो अपना घोंसला ही नहीं बना पाता। कौआ एकदम कांव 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 टर्राते रहता है तो कहीं उसको अच्छा और कहीं गलत, कहीं शुभ का संकेत तो कहीं अशुभ का संकेत। बिल्ली रास्ता काट दी तो अशुभ हो गया, बिल्ली दूध पी गई तो अशुभ हो गया, बिल्ली, कुत्ता, भेड़, बकरी, गाय, सुअर, ये सभी जो हमारे आसपास में रहने वाले ये जो प्राणी हैं, इन्हें आप प्रतिदिन देख रहे होंगे और इनके एक्टिविटीज को भी आप नोट करते होंगे। उन्हीं को समझने की बात है। प्राणी जगत की विविधताओं के कारणों को जानना, इनमें क्यों इतना अंतर हुआ। तो देखिए छात्रों, घास सबसे छोटा होता है ना, ये घास क्या है? पौधा है। पौधे क्या करते हैं? अपना भोजन खुद बना लेते हैं सूर्य के प्रकाश से, और इन्हें खाता है छोटा छोटा कीड़ा, इन्हें खाता है, इन्हें इन घासों को खाती है बकरिया, गाय, भैंस, इन घासों को खा के अपना जीवन व्यतीत करते हैं। हम भी साग पात खाते हैं, घास खाते हैं, पालक साग आदि जो जितने भी साग हैं वो खाते हैं। तो ये सभी चीज, यानी कि एक पौधा हुआ, उस पौधे को कीड़े खाए, कीड़ों को चिड़िया खाई, मेढक खाए, मेढक को सांप खाया। अगर सांप ना होता तो मेढक बहुत ज्यादा हो जाते। अगर कीड़े, अगर मेढक नहीं खाता कीड़ों को तो कीड़े बहुत ज्यादा हो जाते। इसलिए इस जगत को, इस संसार को बैलेंस रखने के लिए यह विविधताएं हुई, यही कारण भी है। पत्र विद्या को समझना और पत्र लिखे, इस पाठ में पत्र लिखा गया है, उस पत्र के विद्या को समझना है कि पत्र कैसे लिखा जाता है। उसके बाद पत्र लिखने की विधि को समझना और पत्र लिखने का जो तरीका इसमें अख्तियार किया गया है उसको समझना है। अगला और अंतिम पॉइंट है जानवरों के बारे में विशेष जानकारी लेना और समझना। यह पाठ जो है एक पत्र है, इसमें लेखिका जो है वो अपने बहन इंदु को पत्र लिखी है। प्रिय इंदु, शुरू शुरू में छोटे छोटे समुद्री जानवर और पानी में होने वाले पौधे दुनिया की जानदार चीजों में से थे।
शुरू शुरू में, कौन शुरू शुरू में? जब धरती बनी, ये धरती बहुत दिनों तक गर्म रही, तपती रही और तपने के कारण यहाँ पर कई वर्षों के बाद हवाएं चली और मड हुआ, कीचड़ हुआ, कीचड़ से जल हुआ और जल में बार बार वर्षा हुई और वर्षा होने से जो जल हुआ उस जल शुरू शुरू में छोटे छोटे समुद्री जानवर और पानी में होने वाले पौधे दुनिया की जानदार चीज चीजों में से थे। जब ये धरती ठंडी हुई, धीरे धीरे बहुत वर्ष लगे, हजारों वर्ष के बाद जब धरती या ठंडी हुई तो ठंडी होने के बाद कीचड़ हुआ, उसके बाद बार बार बारिश आना, यहाँ से भेपर जाना, बारिश होना, भेपर जाना, तब समुद्री जीव, और समुद्री जीव में सबसे पहला जीव हुआ अमीबा, जो कि जल में रहता था, उसका मुंह नहीं था फिर भी खाता था, उसके शरीर में श्वसन तंत्र नहीं थे फिर भी वह श्वसन करता था, अर्थात वह सजीव और निर्जीव दोनों के समान गुणों को धारण किए हुए था। तो वह जीव जलीय जीव हुआ। ऑक्टोपस, अमीबा के बाद ऑक्टोपस, फिशेस, मछलियाँ जितनी भी हैं वो सभी समुद्र में या नदियों में आने लगी, अर्थात जहाँ भी जल रहेगा वहीं जलीय जंतु। तथा एल्गी, काई सबसे छोटा पौधा हुआ। तो यही इसी बात को वह बता रही है कि पानी में होने वाले पौधे दुनिया की जानदार चीजों में से थे। जानदार माने जिनमें जान हो, जिनमें जान होता है उन्हें जानदार कहते हैं। जो वफा दिखाते हैं उसे वफादार कहते हैं, है ना। जो चौकी को संभालते हैं वो चौकीदार कहा कहे जाते हैं। तो जानदार चीजों में से थे। वे सिर्फ पानी में ही रह सकते थे, किसी कारण पानी से बाहर निकल आते तो जरूर मर जाते। आज भी देखते हैं हम, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाती है, बाहर निकालो मर जाती है। तो किसी कारण से अगर ये पानी से बाहर निकाल दिए जाते थे तो मर जाते थे। जैसे आज भी मछलियां, आज भी मछलियां सूखे में आने पर मर जाती हैं, पानी के वे जानवर जिनकी खाल जरा सख्त थी, खाल जिनके चमड़े ऊपर की जरा सख्त, सख्त अर्थात मोटे, सख्त थी, सूखी जमी पर दूसरों से कुछ ज्यादा देर तक जी सकते थे। क्यों? क्योंकि छात्रों उनका जो स्किन होता है, उनका जो ऊपरी लेयर होता है स्किन का, चमड़ा जो होता है, उसी से वो रेस्पिरेशन करते हैं पानी के अंदर भी। रेस्पिरेशन समझते हैं ना, सांस लेना, सांस लेते हैं पानी के अंदर भी, अपने चमड़े से सांस लेते हैं वो। और तो जो जिनका चमड़ा मोटा होता था वो कुछ समय तक ऑक्सीजन को अपने चमड़े में रखे रहते थे, तो वो सांस लेके जीवित रह सकते थे। लेकिन जिनके जिनके चमड़े पतले होते हैं वो तुरंत ही मर जाते हैं। इस प्रकार जिनकी खाल ज्यादा सख्त थी सूखी जमी पर बढ़ते गए, और जिनके जिनके खाल उनसे भी ज्यादा सख्त थे वो सूखी जमीन पर अधिक देरों तक रहने लगे। जैसे मगरमच्छ, उसके खाल मोटे होते हैं, घड़ियाल, उनके खाल मोटे होते हैं तो वह जमीन पर भी रह जाता है और जल में भी रहता रह जाता है। जो जल में रहता है उसको जलीय कहते हैं, जो स्थल पर रहता है उसको स्थलीय कहते हैं, और जो जल और स्थल दोनों पे रहता है उसको उभयचर प्राणी कहते हैं। तो इस तरह से मेढक जल और स्थल धरती दोनों पर रहता है तो क्या है, वह उभयचर प्राणी है। सांप जल में भी रहता है, स्थल पर भी रहता है, उभयचर प्राणी है। लेकिन मछलियां उभयचर नहीं है, मगरमच्छ उभयचर प्राणी है। अर्थात जो जल और स्थल दोनों पर समान रूप से, क्यों समान रूप से रह पाते हैं? क्योंकि इनके चमड़े मोटे होते हैं। सोचो कितनी अजीब बात है, जानवर धीरे धीरे अपने को आसपास की चीजों को अपने अनुकूल बना लेते हैं। जानवर क्या करते हैं, अपने आसपास की चीजों को अनुकूल बना लेते हैं। कैसे बनाते हैं? तो आप देखते होंगे गिरगिट को जिस डाल पर बैठेगा उसी रंग का हो जाता है, अनुकूल बना लेता है। तुमने देखा होगा ठंडे देशों में जहां बहुत ज्यादा बर्फ गिरती है वहां चिड़िया और जानवर बर्फ की तरह सफेद हो जाते हो ही जाते हैं। चिड़िया और जानवर क्या, आदमी भी देखिएगा, इंग्लैंड ब्रिटेन से आए हुए लोग गोरे गोरे रहते हैं, भले ही दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन पर एक बार शरीर पोंछ पांच लेते हो, नहाते नहीं हो, फिर भी बहुत गोरे लगते हैं।
लेकिन क्योंकि ठंडा वहाँ ज़्यादा है, कैसे नहाते होंगे, है ना? तो ये जानवर और पशु पक्षी जितने भी होते हैं वो बर्फीले स्थानों पर, ठंडे जगहों पर रहते रहते वहाँ के रंग रूप में ढल जाते हैं। गर्म देशों में जहाँ हरियाली और पेड़ बहुत होते हैं, वे चमकदार रंगों के हो जाते हैं। इसका यह मतलब है, क्या मतलब है इसका? इसका यह मतलब है कि वे अपने को उसी तरह बना लेते हैं जैसी उनके आसपास की चीजें हो हों। आसपास की उनकी चीजें होती हैं, उसी तरह क्या अपने आप को वो बना लेते हैं। छात्रों, यहाँ चीजें होगा। अब मैं लिख ही दूं, चीजें हों उनका रंग बदल जाता है क्योंकि वे अपने को दुश्मन से बचा सके, क्योंकि यदि उनका रंग आसपास के चीज़ों से मिल जाए तो वे आसानी से दिखाई नहीं देंगे। अगर आसपास की चीज़ों से उनका रंग मिलता जुलता होगा तो दिखाई नहीं देंगे, और दिखाई नहीं देंगे तो अपने शत्रुओं से अपनी रक्षा कर सकते हैं। ऐसी टेंडेंसी, ऐसी बातें मेढक में देखने को मिलती है, गिरगिट में देखने को मिलती है। गिरगिट के कई प्रजाति होते हैं जो जिस डाल पर बैठेंगे, जिस पत्ते पर रहेंगे, उसी रंग के हो जाते हैं। इसलिए चीते का रंग पीला और धारीदार होता है। चीते का रंग पीला और धारीदार होता है। पीला और धारीदार होने का कारण ये होता है कि चीता छुप करके अपना वार करता है, दौड़ा करके अपना वार करता है। उस धूप की तरह जो दरख्तों से होकर जंगलों में आती है, उस धूप की तरह उसका रंग होता है जो दरख्तों से यानी पेड़ पौधों से होकर के जंगल में प्रवेश करता है, उस तरह से आता है। ठंडे देशों में उनकी खाल पर घने बाल निकल आते हैं। ठंडे देशों में खाल पर उनके घने बाल निकल आते हैं। क्यों? क्योंकि घने बाल जब होंगे तो उन्हें ठंड कम लगेगी। वे तो कपड़े पहनते नहीं हैं, वो ना स्वेटर पहनते हैं, ना शॉल का प्रयोग करते हैं, ना कंबल ओढ़ते हैं जानवर। तो उनकी खाल पर मोटे मोटे बाल उगाते हैं खाल पर, जिससे वे गर्म रह सकें। इस अजीब बात को जानना बहुत जरूरी है कि जानवर अपने रंग ढंग को आपस की चीजों से मिला देते हैं और इस तरह उनका जीवित रहना ज़्यादा आसान हो जाता है, उनकी संख्या बढ़ने लगती है।
बचेंगे तभी तो उनकी संख्या बढ़ेगी ना। तो ये सभी जानवर अपने अपने क्रियाकलापों के माध्यम से अपना अपना कार्य करते हैं छात्रों। अब देखिए, अब अगले अपने उस पत्र में लेखिका जो लिख रही हैं वह क्या लिख रही हैं अगले पन्ने में कि हम ऐसे बदलाव जो हमारे चारों तरफ, जो हमारे चारों तरफ होते रहते हैं, देख नहीं सकते, हम नहीं देख पाते हैं उन्हें। हमारे चारों तरफ कई तरह के बदलाव होते हैं। अचानक कभी आपने देखा होगा कि अभी बहुत कड़ाके की धूप थी और हवा तुरंत चलने लगी और बादल गिर गए, पूरा काला, दिन में ही रात हो गई। क्यों हुआ? क्योंकि ये बदलाव है, ये चेंजेस है, इसे हम नहीं समझ पाते हैं और ये चेंजिंग हो जाता है। बदलती और सुधर सुधारती रहती है, और लेकिन प्रकृति अपना काम करती रहती है और चीज़ों को बदलती और सुधारती रहती है। वह न तो कभी रुकती है और न आराम करती है। आपने गाना सुना होगा छात्रों, नदियां चले चले रे धारा, चंदा चले चले रे तारा। और प्रेरक गाना है कि तुझको चलना होगा, तुझको चलना होगा। अर्थात इसमें यह प्रेरणा दी गई है, इस गाने के अंतर्गत यह बताया गया है हमें कि नदियां, सूरज, तारे, चांद, आकाश, बादल, ये कभी नहीं रुकते, ये सदैव चलते रहते हैं। ये प्रकृति है, ये प्राकृतिक वस्तुएं हैं, यह कभी नहीं रुकते। आपने साइंस में पढ़ा होगा living thing and non living thing, natural thing and man made thing. तो ये ऑल आर नेचुरल थिंग, सभी प्राकृतिक, नेचुरल को हिंदी में प्राकृतिक कहते हैं और थिंग का अर्थ होता है वस्तु। तो नेचुरल थिंग अर्थात प्राकृतिक वस्तुएं हैं जिनमें बदलाव होते रहता है। यह इस प्रकृति में बदलाव इसलिए होता है कि यह चीज़ों को सुधारती रहती है। पेड़ के पत्ते जो सूखने लगते हैं वो गिर जाते हैं, गिरने के बाद नए पत्ते आते हैं पेड़ पर। पहले आम छोटा छोटा फूल होता है, मोजर उसका सुगंध देता है, फिर छोटे छोटे दाने होते हैं, फिर उस उसके अंदर पता नहीं कहाँ से गुठली आ जाती है। नारियल उतना बड़ा होता है, ऊपर से काट दिया जाता है और अंदर जाओ तो कठोर है, उसके अंदर पानी कहाँ से भर जाता है। ये सब प्रकृति की देन होती है।
ये इसी तरह से बदलाव करते करते इस प्रकृति को सुधारती और बदलती रहती है। इसका मतलब यह हुआ कि जैसे और जानवरों ने अपने को आसपास की चीज़ों के अनुकूल बना लिया और आगे बढ़ते गए, इसी तरह आदमी भी आदमी भी तरक्की करता गया, या कहो कि प्रकृति उसे सुधारती रही। पर आज उसके घमंड का ठिकाना नहीं है। किसके? आदमी के। वह सोचता है कि और जानवरों से उसका मुकाबला ही क्या। आदमी सोचता है ना, कभी किसी कुत्ते को मार देता है ढेला, कभी छुप के मार देता है, कभी गैया को भैंसिया को परेशान करता है, वो बंधे रहते हैं, उनको जाकर रिगा के भाग जाता है सब। और तो और पेड़ पौधे में भी जान है, जीवन है, डंडा ले लेता है या हाथ से ही तोड़ते चलता है, पत्तों को छिलते चलता है। मैंने देखा है आप लोगों के उम्र के लगभग बच्चे इस तरह के कार्य को करते हैं। कभी दीवार पर चलते चलते हाथ रगड़ते हैं, कभी सीढ़ियों पे हाथ रगड़ते चलते हैं, पता नहीं जो दिमाग में आता है वो करते हैं, लेकिन उससे किसी को नुकसान भी तो हो रहा है। बहुत लोगों से जानवरों को नुकसान हो जाता है उससे। पर आज उसके घमंड का ठिकाना नहीं है। वह सोचता है कि जानवरों से उसका मुकाबला ही क्या। लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि हम बंदरों और बनमानुषों, बंदरों और बनमानुषों के भाई बंधु हैं, और आज भी शायद हम में से बहुतेरों का स्वभाव बंदरों जैसा ही है। मैं तो यूं कहूं कि आपके क्लास के जितने भी छात्र हैं लगभग बंदर जैसे ही हैं, हुलचुल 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 हुलचुल, शांति से बैठते नहीं हैं। तो ये क्यों? क्योंकि ये बंदर और बनमानुष जो हुए, आदि मानव जो थे, वह बंदर, बनमानुष, चिंपैंजी, लंगूर, भालू, रीछ आदि जानवरों से डेवलप्ड होकर के वह मनुष्य बने। अपने आप में कोशिश की, अपने आप में प्रयास किए तो मनुष्य बने। निसंदेह बचपन में सभी लोग, सभी को घर वाले भी बंदर कह देते हैं, एकदम बंदर हो गया, नकलची हो गया, नकल करते रहता है मेरा। लेकिन एक दिन आदमी जरूर बनता है। जिस तरह से सभ्यता का विकास हुआ हमारे, उस तरह से आदमी धीरे धीरे बंदर और बनमानुष से मनुष्य बना, वैसे छात्र भी छोटे जो होते हैं वह भी प्यारे बच्चे। आप तो बहुत अच्छे छात्र हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं, इतने ध्यान से आप लोग सुन रहे हैं हमारी बातों को। तो इससे यह मिलता है हमें कि जितने भी जानवर हैं वह सभी जानवर कहीं न कहीं हमारे भाई बंधु ही हैं, क्योंकि हम भी जानवर ही हैं। हम भी पहले वनों में रहा करते थे, आग की खोज नहीं हुई थी तो पका के खाते नहीं थे, कच्चा ही फल फूल आदि खा लेते थे। लेकिन जब आग की खोज हुई तो पका के खाने लगे, फिर धीरे धीरे किसान बने, खेती करने लगे और वहाँ से आगे बढ़ते बढ़ते चूँकि हम बौद्धिक क्षमता में सबसे अच्छे थे, इसलिए अन्य जानवर आज तक कपड़ा पहनना नहीं सीखे, परंतु हम लोग हर तरह से उन सभ्यता का विकास करने में सक्षम हो सके। छात्रों, आशा करते हैं कि आप लोगों को यह पाठ बहुत ही अच्छा लगा होगा। जानवरों के बारे में अच्छी अच्छी जानकारियाँ, रोचक जानकारियाँ आपको प्राप्त हुई और इसी के साथ पाठ समाप्त हुआ। अगले पाठ के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय रहे।